Welcome to Eklavya study point and I am Sachin. And आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को क्लास ट्वेल्थ की हिस्ट्री से जो आपका फर्स्ट चैप्टर है Bricks Beads And Bones, इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स करवाऊंगा। और इस वीडियो में मैं M C Q, short questions, long questions सब कुछ कवर करने वाला हूं जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके इस चैप्टर से। तो चलिए फिर वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। और ये वीडियो आपको बहुत जगह काम आने वाली है, चाहे आपके मिड टर्म एग्जाम हो, चाहे आपके बोर्ड एग्जाम हो, हर तरीके के एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है। अगर आपकी कोई भी क्वेरी हो तो आप इंस्टाग्राम पे मुझे मैसेज कर सकते हैं, मेरा यूज़र नेम आप सभी के सामने लिखा हुआ है। तो चलिए फिर अब हम स्टार्ट करते हैं अपनी आज की इस वीडियो को। और उससे पहले आपको बता दूं कि अगर आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं तो class twelve E S P new group search मार के आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर आप नोट्स पढ़ना चाहते हैं इसी चैप्टर के तो आप हमारी website W W W dot Eklavya study point dot com को विजिट कर सकते हैं। और इस चैप्टर की फुल एक्सप्लेनेशन मैंने खुद बना रखी है, आपको उसकी लिंक जो है इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दी जाएगी। तो आगे बढ़ते हैं। सो, पहला क्वेश्चन है हमारे सामने, which of the following name is appropriate Indus Valley civilization और हड़प्पन कल्चर। सो, इसके अंदर जो है हड़प्पन कल्चर आप इसको कह सकते हो, ठीक है। एंड उसके बाद सेकंड क्वेश्चन है, which was the first site of Indus Valley civilization where this unique culture was discovered. So Harappan civilization या इंडस वैली सिविलाइजेशन की फर्स्ट साइट जो है वो हड़प्पा है। आपको पता है कि जब रेलवे लाइन का काम चल रहा था तो उस टाइम पे बहुत सारे वर्कर्स थे जिनको वहां से कुछ ब्रिक्स मिली थी, फिर उसके बाद ये सब बातें होती हैं और वो जो सबसे पहले जो हमें साइट मिली थी वो हड़प्पा नाम की जगह पर ही थी और वो पाकिस्तान के अंदर आती है। So that's why we call Harappan civilization also. फिर उसके बाद थर्ड क्वेश्चन है, where was evidence of ploughed field found in Indus Valley civilization. So हमें इंडस वैली जो ये सिविलाइजेशन है इसके अंदर जो राजस्थान का कालीबंगन नाम का इलाका है वहां से प्लॉड फील्ड, पूरा ऐसा खेत मिलता है जो जुता हुआ है, उसके ऊपर आज भी मार्क्स हैं। सो वो हमें मिलता है कालीबंगन से। फोर्थ क्वेश्चन है, terracotta models of the plough, यानी कि जो हल होता है उसके टेराकोटा मॉडल्स यानी कि मिट्टी के छोटे खिलौने जैसे मॉडल कहाँ से मिले हैं, किस साइट से मिले हैं। सो, वो हमें चोलिस्तान और बनावली से मिले हैं। चोलिस्तान पाकिस्तान में है, बनावली आपका जो है वो हरियाणा में है। आगे बढ़ते हैं। Fifth question, from which traces of canals have been found in Indus Valley civilization. हमें कैनल्स के ट्रेसेस शोरतुगई से मिलते हैं अफगानिस्तान के पास। And sixth question, where was water reserve found in Indus Valley civilization. So water reserve जो है वो धोलावीरा गुजरात से मिलता है। सेवेंथ क्वेश्चन है, name any two structures which were found in the citadel. Citadel यानी कि जो ऊंचा वाला था इलाका मोहनजोदड़ो का, वहां से हमें दो स्ट्रक्चर्स मिलते हैं, the warehouse and the great bath. ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर्स हैं। एट्थ क्वेश्चन हमसे ये पूछता है, in Mesopotamian text Dilmun, Meluhha and Magan word are used for which centre. तो मेसोपोटामियन जो टेक्स्ट है वहां से हमें दो तीन वर्ड मिलते हैं, जैसे कि दिलमन जो है वो बहरीन के लिए यूज किया गया था, मेलुहा जो है वो हड़प्पन के लिए या हड़प्पा के लिए यूज किया गया था, मगान जो है वो ओमान के लिए यूज किया गया था।
फिर उसके बाद आता है the longest signs containing inscription contains how many signs. So inscription वाला जो है भाई, मतलब ऐसा इंस्क्रिप्शन जिसमें लॉन्गेस्ट साइंस है तो छब्बीस साइन वाला इंस्क्रिप्शन हमें मिलता है। Tenth question, Harappan script was written from which side. So देखिए ये राइट टू लेफ्ट लिखी जाती थी, ठीक है, अनडेसिफर्ड है, आज तक पढ़ी नहीं गई है, काफी मिस्टीरियस स्क्रिप्ट है। इलेवेंथ क्वेश्चन है, weights were usually made of which stone in Indus Valley civilization. So weights जो है हमारे वो चर्ट नाम के स्टोन से बनाए जाते थे, ठीक है। ट्वेल्थ जो है हमारा question, weights were generally made in which form. So weights जो होते थे, जो बाट होते हैं जिनसे तोला जाता है तराजू को, ठीक है, तराजू में सामान को, जैसे ये ऐसे क्यूबिकल होते थे और इस पे कोई टेक्सचर पे मतलब कोई डिजाइन कोई मार्किंग नहीं होती थी। थर्टीन क्वेश्चन है, what was the type of the lower denomination of weights. So weight जो है वो एक दो चार आठ सोलह thirty two twelve thousand eight hundred तक ये चले जाते थे। फोर्टीन क्वेश्चन है, what was the time of the what was the type of the higher denomination of weights. So decimal system चलता था। फिफ्टींथ है, who was the first director general of A S I, Archaeological Survey of India के पहले डायरेक्टर जनरल अलेक्जेंडर कनिंघम थे और इनको बहुत बड़ा डाउट हुआ था, हड़प्पन सिविलाइजेशन की इंपॉर्टेंस ये समझ नहीं पाए थे। फिर उसके बाद आगे बढ़ते हैं अब हम, और how do we know about the social differences among the Harappans. So Harappans के बीच के सोशल डिफरेंसेस को जानने के लिए हम उनके बुरियल्स के स्ट्रक्चर को समझते हैं एंड जो हमें थिंग्स मिलती हैं इन बुरियल्स के अंदर से, ठीक है, आ, हम इन आर्टिफैक्ट्स को भी हम क्लासीफाई करते हैं यूजफुल और लग्जरियस थिंग्स में। देखिए जो यूजफुल थिंग्स होती थी वो तो ज़्यादातर बरियल्स से मिल जाती है, लेकिन लग्जरियस थिंग्स जो है वो बहुत कम जगह से मिलती है, ठीक है, जैसे फियांस वगैरह है, या यूजफुल के अंदर आप डेली की जो भी मतलब चीज़ें होती है जो घर में यूज़ होती हैं वो अगर कहीं से मिल रही है तो आप कह सकते हो वो एक कॉमन मैन का बुरियल हो सकता है। वहीं अगर कोई लग्जरियस चीज़ मिलती है तो हम मान सकते हैं कि भाई ये सोशल डिफरेंस रहा होगा। फिर है list the raw material required for craft production in Indus Valley civilization and how these might have been obtained. So हमें ये बताना है कि कौन से रॉ मटेरियल से क्राफ्ट प्रोडक्शन वगैरह का काम होता था और कैसे ये रॉ मटेरियल मिलता था। सो, इसका आंसर होगा स्टोन, जैसे कि कार्नेलियन, जैस्पर, क्रिस्टल, क्वार्टज और स्टीएटाइट, मेटल यानी कि कॉपर, ब्रॉन्ज, गोल्ड, शेल और फयांस, टेराकोटा, इन सब चीज़ों से हमारा जो है क्राफ्ट प्रोडक्शन होता था, ठीक है। एंड मेथड क्या होता था, ये कहाँ से रॉ मटेरियल आता था। सो, ये सबसे पहले हड़प्पन्स क्या करते थे, अपनी सेटलमेंट एस्टेब्लिश कर देते थे जहाँ भी सोर्स ऑफ मटेरियल होता था। जैसे कि नागेश्वर बिल्कुल समुद्र के पास है, ठीक है, सो वहीं पे इन्होंने अपनी सेटलमेंट एस्टेब्लिश कर दी और ऐसे ही बालाकोट के पास कर दी।
और फिर क्या होता था, they may they might have sent expeditions to areas such as Khetri region of Rajasthan for copper. और बहुत बारी क्या होता था कि अपने एक्सपेडिशंस भी भेजते थे, ठीक है, लोग जाते थे खुद खरीदने, जैसे कि खेतड़ी जो रीजन है राजस्थान का, यहाँ से कॉपर आता था, साउथ इंडिया से गोल्ड आता था। सो इस तरीके से चलता था। फिर हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, what were the features of settlements of pre Harappa period. Harappa के पहले का जो पीरियड था वहां की सेटलमेंट्स के क्या फीचर है, ये क्वेश्चन कंफ्यूज कर देता है, सो बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए, they had no large buildings, कोई बड़ी बिल्डिंग्स नहीं थी। There was a prevalence of agriculture and cattle rearing, agriculture और कैटल रियरिंग ज्यादा होता था। Some people were also engaged in sculpture, मूर्ति वगैरह बनाने में बहुत लोग एंगेज थे। There was no well planned network of roads and drainage system. जो हड़प्पन प्री सेटलमेंट्स थी वहां के रोड अच्छे नहीं थे, प्लान्ड तरीके से कुछ भी नहीं किया था, ड्रेनेज भी अच्छा नहीं था। Why is Harappan script considered as an enigmatic script? इतनी ज्यादा मिस्टीरियस क्यों मानी जाती है जो हड़प्पन स्क्रिप्ट है, ये हमें बताना है। सो, देखिए, because it is yet to be deciphered, अभी तक ये अनडेसिफर्ड है। It mystery has still not have been solve yet, इसकी मिस्ट्री आज तक सॉल्व नहीं की गई है। It was not alphabetical, ठीक है, ये अल्फाबेटिकल नहीं थी, इसके ऊपर साइंस थे, मतलब साइंस बने हुए थे, पिक्टोरियल स्क्रिप्ट थी, सिंबल थे काफी ज्यादा, एंड साइंस जो है माने जाते हैं थ्री सिक्सटी फाइव से फोर हंड्रेड तक साइंस थे हड़प्पन स्क्रिप्ट के अंदर। सो, इस तरीके से हम कह सकते हैं कि ये मिस्टीरियस थी काफी। फिर है how can you say that Harappan culture was an urban one. So Harappan culture कैसे एक अर्बन कल्चर था, ये हमें पूछना है, मतलब ये हमसे पूछ रहा है, हमें बताना है। So the cities were well planned and मतलब सिटीज जो है वो अपर uh, और लोअर टाउन, अपर को सिटाडेल भी कहते थे। सो, दो तरीके से इसको हम डिवाइड करते हैं। लोअर टाउन में लोग ज़्यादा रहते थे, अपर टाउन में क्या था कि थोड़ा एरिया उसका कम था लेकिन वो हाइट पे काफ़ी ज़्यादा था। The roads were straight and wide, road जो थे काफ़ी स्ट्रेट थे, ग्रिड पैटर्न से बनाए हुए थे, यानी कि एकदम सीधे ऐसे रोड आते थे और एक दूसरे को ऐसे क्रॉस करते थे, नब्बे डिग्री एंगल बन जाए इतने सीधे थे। The houses were made of burnt bricks, जो घर बने हुए थे वो पक्की ईंटों के बने हुए थे। And contained more than one storey and every house had a well bathroom, हर घर के अंदर एक कुआं और एक बाथरूम होता था। The drainage system was excellent, drainage system काफी बहुत ही बढ़िया था। जो हाउस ड्रेन होते थे वो स्ट्रीट ड्रेन्स में मिलते थे और फिर वही स्ट्रीट ड्रेन्स आगे जाके मेन ड्रेन में मिल जाते थे। एग्जिस्टेंस ऑफ पब्लिक बिल्डिंग्स, बहुत सारी जगहों पर हमें पब्लिक बिल्डिंग्स भी मिलती हैं। लोथल के अंदर हमें डॉकयार्ड भी मिलता है जो कि एक इंपॉर्टेंट ट्रेडिंग सेंटर हो सकता है, वहां से वो लोग अपना जो है भाई वाटर के मतलब ट्रांसपोर्ट से वो आ जा सकते थे और ट्रेड वगैरह करते थे।
फिर आगे क्वेश्चन है, write a note on the drainage system of Harappa. So Harappan civilization का ड्रेनेज सिस्टम कैसा था? So the drainage was made of mortar, lime and gypsum. जो ड्रेनेज था, जो नालियां थी, वो मोर्टर, लाइम और जिप्सम से मिलकर बनाया जाता था उसको। They were covered with big bricks. नालियों को बड़ी बड़ी ईंटों से, पत्थरों से ढका जाता था और ताकि उनको आसानी से उठा के साफ किया जा सके ड्रेन, ठीक है। ड्रेन को ढका जाता था ऊपर से नालियों को। Smaller drains were sorry smaller drains from houses on the both the sides were laid on the main channel. जो घर के अंदर के ड्रेन्स होते थे वो बाहर जाके मेन चैनल से जुड़ जाते थे। Pits were provided for sewage for the houses. जो गड्ढे होते थे वो भी बने होते थे ताकि जो घरों का सीवेज है, जो गंदगी है, ठीक है, वो सब उसमें चला जाए पिट्स के अंदर। फिर discuss the functions that may have been performed by rulers in Harappan civilization. So कौन कौन सी वो चीजें हैं जो हड़प्पन रूलर्स करते थे? ऐसा माना जाता है, कुछ आर्कियोलॉजिस्ट कहते हैं कि हड़प्पन सिविलाइजेशन में कोई रूलर नहीं था। कोई ये कहता है कि सभी को इक्वल स्टेटस था, कोई किंग जैसा कुछ नहीं था। कोई कहता है कि रूलर था लेकिन सिंगल रूलर नहीं था, सेवरल रूलर्स थे। यानी कि हड़प्पन जितनी भी साइट्स हैं हर जगह का अपना एक डिफरेंट रूलर होता था। जैसे इंडिया के स्टेट्स हैं, हर स्टेट का अलग एक सी एम होता है, वैसे ही हो सकता है उस टाइम पे हर साइट का अलग रूलर रहा हो, रूरल रहा हो, ठीक है, रूलर रहा हो। And the under the guidance and supervision of the rulers plans and layout of the city were prepared. माना जाता है कि रूलर्स के ही सुपरविजन में ये प्लान बनाया गया था पूरा, जिससे ये सिटी इतनी प्लान तरीके से थी बनी हुई। Big buildings, palaces, fort, tanks, wells, canals, granaries etcetera were constructed under the supervision of rulers. माना जाता है जो बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स थी, जो किले थे, पैलेसेस थे, टैंक थे, वेल्स थे, कैनल्स थे, ग्रेनरी थी, इसको बनवाया था रूलर्स ने। Roads, drains were also constructed. जो घर थे, ठीक है, और घरों के साथ साथ जो नालियां थी, ड्रेन्स थे, रोड्स थे, क्लीनलीनेस काफी अच्छी थी। सो हो सकता है ये सारा काम किसी रूलर ने ही करवाया हो। The ruler might have taken interest in promoting the farmer to increase production and the craftsman to promote different handicrafts, ठीक है। And he maintained and controlled extraordinary uniformity of Harappa's artifacts like seal, weight and bricks. काफी ज्यादा यूनिफॉर्मिटी थी हमें जो भी आर्टिफैक्ट्स मिलते हैं हड़प्पन सिविलाइजेशन से, जैसे सील्स हैं ज्यादातर एक जैसी हैं और वेट्स हैं ज्यादातर एक जैसे हैं, ब्रिक्स लगभग सेम है हर घर की। सो हो सकता है किसी रूलर ने ही ये सब काम करवाए हों। During foreign attack and natural disaster he used to play an active role by providing security and food. जिस टाइम पे फॉरेन अटैक्स होते थे, नेचुरल डिजास्टर आता था, जो रूलर होता था वो काफी एक्टिव रोल प्ले करता था। He used to issue common acceptable coins और सील्स, वेट एंड मेजरमेंट्स। माना जाता है कि जो रूलर्स थे वो कॉइन्स इशू करते होंगे या सील्स को इशू करते होंगे, वेट एंड मेजरमेंट्स को भी।
How did Harappan civilization come to an end? कैसे ये खत्म हो गया जो पूरा इंडस वैली सिविलाइजेशन है। Some scholars have tried to explain the important causes, जिसके अंदर हमारा सबसे पहला कॉज माना जाता है फ्लड्स को। It is speculated that a sudden flood, एकदम से बाढ़ आ गई होगी और सभी डूब गए होंगे और सब दब गए मिट्टी में। Due to the change in the course of Indus river, Indus river के बहाव में उसकी डायरेक्शन चेंज हो गई हो और वो सिविलाइजेशन की तरफ बहने लग गया हो, जिसकी वजह से लोगों को वहां से जाना पड़ा हो। और क्लाइमेटिक चेंज, हो सकता है क्लाइमेट चेंज हो गया हो। It is also possible that there was a climate change and drought took place due to deforestation. Deforestation होने की वजह से काफी ज्यादा सूखा आ गया होगा वहां पे। अर्थक्वेक भी एक प्रोबेबल रीजन हो सकता है कि जिससे काफी ज्यादा लोग वहां से चले गए हों। आर्यन इन्वेजन, आर्यन थ्योरी, बहुत सारे लोग मानते हैं कि हड़प्पन सिविलाइजेशन के डिक्लाइन का मेन रीजन है आर्यन इन्वेजन, क्योंकि इसके बाद से हमारा वैदिक पीरियड स्टार्ट होता है, आर्यंस आ चुके थे, सो ये एक बहुत बड़ा रीजन माना जाता है। आगे बढ़ते हैं। What do you know about the trade and commerce of Indus Valley civilization? So सबसे पहले मैं आपको बता दूं, इंटरनल ट्रेड होता था, ठीक है, राजस्थान से ट्रेड हो रहा था और इसके अलावा साउथ इंडिया में ट्रेड चलता था एंड बहुत सारे ट्रेडिंग सेंटर्स के हमें यहाँ पे मिलते हैं भाई। और these are made up in the multiple of two, जो हमें वेट्स मिलते हैं वो मतलब ऐसे मिलते हैं कि मतलब मल्टीपल ऑफ टू, ठीक है, इस तरीके से बने हुए थे, टू फोर एट सिक्सटीन, जो टू से मल्टीप्लाई हो जाए इस तरीके से वेट्स होते थे, बाट होते थे। There was strict control on weight and measure, weight and measure पे काफी स्ट्रिक्ट कंट्रोल होता था। हड़प्पा और मोहनजोदाड़ो जो है मेन ट्रेडिंग सेंटर्स थे, याद रखना। इंटरनेशनल ट्रेड की बात की जाए तो हड़प्पन्स के रिलेशन काफी अच्छे थे इजिप्ट ओमान से। जो ट्रेड है वो सी से भी होता था, वो लैंड से भी होता था। प्रोबेबली जो मेटल्स होते थे gold, silver, tin and copper and जो प्रीशियस स्टोन्स ये इंपोर्ट किए जाते थे अदर कंट्रीज से। सो इस तरीके से हमारा ये ट्रेड चलता था। Write a note on the agricultural technology of Harappans. Harappans की एग्रीकल्चरल टेक्नोलॉजी कैसी थी हमें बताना है। The prevalence of agriculture is indicated by finds of grains in various sites of civilization. बहुत सारे ग्रेन्स के हमें जो है आज मिलते हैं भाई सबूत। Archaeologist have found evidence, evidence मिलते हैं भाई, पूरा प्लॉट फील्ड मिला है हमें, ठीक है, कालीबंगन राजस्थान से। एंड हमें इसके अलावा सील्स और टेराकोटा जो स्कल्पचर्स हैं उसके ऊपर बुल्स वगैरह बने होते थे, ठीक है, ऑक्सन का यूज होता था प्लोइंग के लिए, बैलों का यूज होता था। So two different crops were grown together, दो अलग अलग क्रॉप्स को एक साथ उगाया जाता था, इसका भी हमें पूरा एविडेंस मिलता है। कैनल्स और वेल जो होते थे वो इरिगेशन के लिए यूज होते थे, पानी आता था खेतों में। Traces of canals have been found, Shortugai Afghanistan के अंदर से हमें कैनल के ट्रेसेस मिलते हैं, और क्या सबूत चाहिए भाई। वाटर रिजर्वर्स मिलते हैं हमें धौलावीरा गुजरात के अंदर से। सो ये हड़प्पन्स की एग्रीकल्चरल टेक्नोलॉजी थी जो मैंने आपको बताई। और ये जो कुछ क्वेश्चंस हैं ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, अगर आप इनको कर लेते हो, हड़प्पन सिविलाइजेशन के सैलिएंट फीचर्स, हड़प्पन सिविलाइजेशन का एंड कैसे हुआ और रूलर वाला क्वेश्चन, ये लॉन्ग में बहुत पूछा जाता है। मैं आपको पूरा चैप्टर नहीं पढ़ाने आया हूं इस वीडियो में, जो इंपॉर्टेंट मुझे लगते थे वो क्वेश्चंस मैंने आपको बता दिए हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें और कमेंट में जरूर बताएं वीडियो कैसी लगी और वीडियो को शेयर करें। जय हिंद, जय भारत, बहुत बहुत धन्यवाद।